Hi friends, most welcome in my channel. आप देख रहे हैं R Lodhi designs और मैं हूं आपकी फ्रेंड रेनू। तो जैसे मैंने आपसे लास्ट बार ही बोला था कि मैं आपके साथ एक और karwachauth के लिए वीडियो लेके आऊँगी, तो ये वो वीडियो है। सो, यहाँ पे मैंने थोड़ा डिफरेंट टाइप से लिया हुआ है karwa decoration को। तो यहाँ पे मैंने कुछ कलर्स यूज़ किए हैं। जैसे मैंने लास्ट बार ही बोला था मैं सिंपल रखने वाली हूँ फर्स्ट, और सेकंड वाला जो है वो थोड़ा सा डेकोरेटिव करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने कलर का यूज़ किया हुआ है। मैंने लोटे पे कलर कर लिया है और मैंने Channi पे भी कलर कर लिया है। और यहाँ पे मेरे पास कुछ पुरानी लेसेस पड़ी थी। अगर आपके पास कोई सी भी लेस हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मेरे पास कुछ स्टोन वाली लेस रखी थी, मैंने वो यूज़ किया हुआ है। अगर आपके पास कोई Fabric है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, या अगर आपके पास Stones हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मेरे पास एक मोतियों की भी लेस रखी हुई थी, थोड़ा सा और अच्छा लुक देने के लिए मैंने मोतियों का यूज़ किया हुआ है। ऑप्शनल है वो दोनों। अब यहाँ पे हमें आ, अपना karwa, सॉरी पहले हमें Channi डेकोरेट करनी है उसके जैसा, फिर हम सेम karwa भी डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अंदर की ओर मैंने कलर किया हुआ है और बाहर सिंपली मुझे Glue gun की हेल्प से ये जो लेस है उसे स्टिक करना है, तो ताकि ये पूरा का पूरा कवर हो जाए। अगर आपकी लेस थोड़ी बहुत छोटी है तो टेंशन वाली बात नहीं है, आप एक और लेस ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे मोती का लेस लिया हुआ है, वो उस मुझे ऊपर की ओर लगाना है और ये जो लेस है वो मैंने नीचे से स्टार्ट किया स्टिक करना। तो आप दोनों को बहुत अच्छे से पहले स्टिक कर लीजिए। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि स्टिक करने के बाद वो कैसा लगेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दोनों को बहुत अच्छे से स्टिक कर लिया है और जो अगर एक्स्ट्रा एजेस हैं वो भी आप हटा लीजिए। आप ये देखिए स्टिक करने के बाद ये कुछ ऐसा लग रहा है। और मैंने सेम वैसे ही karwa को भी डेकोरेट किया हुआ है। पहले लेस लगा ली है, उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे मोतियों की जो लेस थी वो यूज़ की है। मैंने मोती डेकोरेटिव पर्पज़ के लिए यूज़ किया ताकि लुक बहुत अच्छा और हैवी आए। सो, आप भी अपना karwa और लोटा बहुत अच्छे से, सॉरी karwa और Channi बहुत अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं। कलर का यूज़ कीजिए। मैंने यहाँ पे एक्रिलिक कलर यूज़ किया है। अगर आप चाहते हैं तो पोस्टर कलर या आपके पास कुछ और कलर है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये वन टाइम यूज़ होता है। तो होप आज का भी ये वीडियो आपको पसंद आया हो। बहुत जल्दी जल्दी में मैंने ये वीडियो बनाया है। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिए।